अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू क्लास। आज हम 2nd Year Math का फर्स्ट चैप्टर का इम्पोर्टेंट proof जो कि sandwich theorem के नाम से मशहूर है उसको हम आज करेंगे। proof क्या है? Proof that limit theta tends to zero sine theta divide by theta equal to one. इसको हम sandwich theorem कहते हैं। इसको हमने proof करना है। अब अगर हम इस पर डायरेक्ट limit अप्लाई करें तो इसका आंसर वन नहीं आता, ठीक है। अब हमने इसे proof करना है तो proof के लिए हमें जो है फिगर के थ्रू हम proof करेंगे। फिगर में यहाँ पे मैंने आपके लिए किया हुआ है। proof में हम जो है एक सेंट यूनिट सर्कल लेंगे। यूनिट सर्कल का मतलब है कि जिसका रेडियस वन के इक्वल हो और सेंटर जो है वो is at point O, origin पे उसका, ओ मीन्स ओरिजिन पे उसका सेंटर है, with acute centre, central angle theta. Acute central angle theta means angle less than 90 degree. Take two points A and B on the circle, join A and B with O. अब इसको मैं अब आपको फिगर के थ्रू जो है वो बना के बताऊंगी। फिगर है unit circle. Unit circle means take point A and B on a circle. तो इस ए और बी को हमने ओरिजिन से ज्वाइन करना है, ओरिजिन से ज्वाइन करना है। यूनिट सर्कल है तो इसका रेडियस जो है वो वन के इक्वल है, ठीक है। और उसके बाद हमें जो है इसका सेंट्रल एंगल क्या है, थीटा, और acute central angle means less than 90। ये आपको नज़र भी आ रहा होगा, ये लेस देन 90 है। ए और बी को ओ से हमने ज्वाइन किया। अब ओ ए जो है वो भी रेडियस है आर इक्वल टू वन, और ओ बी जो है दैट इज़ आल्सो रेडियस, वो आर इज इक्वल टू वन। अब हमने क्या करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है पॉइंट बी से, ठीक है, ओ ए पर। पॉइंट बी से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ओ ए पर, और इस ये कहाँ पे ज्वाइन किया है, सी पॉइंट पे उसने ओ ए को कट किया है। तो यहाँ पे इसको बता भी दिया कि O A is perpendicular on O B C is perpendicular on O A, ठीक है। अब जो नेक्स्ट है in triangle, in triangle O C B, in triangle O C B, तो हमारे पास ये देखें, ये ट्राइंगल क्या बनी, ये ओ सी बी, ये छोटी सी जो ट्राइंगल बनी है इसमें से हमने, हमें जो नॉन वैल्यू है वो कौन सी है, इसमें ओ बी जो है वो नॉन वैल्यू है, और ओ सी, अब ओ सी हमारे पास ये नॉन वैल्यू नहीं है, ओ ए की वैल्यू वन के इक्वल है। तो हमने क्या करना है, ये जो हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया B C over O B, तो हमने इस फिगर में देखा कि ओ बी सी जो है वो परपेंडिकुलर है, ओ ए जो है इस ट्राइंगल में ये हाइपोटेन्यूज है। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के इक्वल होता है। यहाँ पे हमने इसको ओ बी हमें क्लियर कट गिवन है कि ओ बी जो है वो रेडियस के इक्वल है, ओ बी जो है वो रेडियस के इक्वल है, तो ओ बी की वैल्यू हमने पुट की, साइन थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास बी सी, इसे हमने इक्वेशन नंबर वन कह दिया। अब हमने क्या किया, ओ बी को जो है वो हमने एक्सटेंड कर लिया। अब हमने ओ बी को डी पॉइंट तक एक्सटेंड किया है। ओ बी को एक्सटेंड, ये देखें ओ बी को मैं एक्सटेंड कर रही हूँ पॉइंट डी तक, और इस पॉइंट डी से मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया at point A, at point A. तो इस तरह से ये हमारे पास ट्राइंगल क्या बन गई, ओ ए डी ट्राइंगल बन गई। और क्या है, A D is perpendicular on O A. देखिए O A D is perpendicular on O A के इन ट्राइंगल ओ ए डी। अब यहाँ पे इसको मैं इस ये जो ओ ए डी ट्राइंगल है इसको मैंने सेपरेट भी ड्रॉ कर लिया, इस सेपरेट ट्राइंगल ओ ए डी। यहाँ से देखें ए डी जो है वो क्या है, ये इस एंगल के सामने परपेंडिकुलर है, ओ ए जो है वो इसका बेस है। तो ये, ये ओ ए हमें नोन है, ए ओ, ओ डी जो है वो अननोन लेंथ है। तो हमने क्या करना है, एक नोन लेंथ यूज़ करनी है। ए डी की हमने वैल्यू फाइंड की, A D over O A, A D over A O A perpendicular over base, ये किसके इक्वल होता है, टेन थीटा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो के इक्वल होता है। ओ ए हमें खुद भी पता है, हमने इस सर्कल में भी देखा कि ओ ए जो है वो रेडियस वन के इक्वल आ गया, A D is equal to tan theta. इसको हमने इक्वेशन नंबर टू कह दिया। अब उसके बाद हमने क्या किया है कि ज्वाइन हमने किया ए को बी से, ए और बी को ज्वाइन किया। तो ये देखिए ये हम, मैं इसको यूँ ज्वाइन कर लूँगी। तो ये ज्वाइन करने से हमारे पास ये इसका ये वाला एरिया भी बन गया। ठीक है, अब मैं डिफरेंट कलर से बता रही हूँ ताकि आप लोगों को सही तरह से समझ आ जाए। तो अब हमने ए और बी को ज्वाइन करने से ये देख लें, इसको भी मैंने सेपरेट भी कर दिया।
सेपरेट भी कर दिया है ताकि आपको पता चले। और यहाँ से ये देख लें बड़ी फिगर के through O A B, O A B ये ब्राउन कलर की ट्राइंगल है और उसके साथ मैंने ग्रीन में बी सी इसका परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। इसी चीज़ को यहाँ पे नंबर वन में अब हमने इन सारी वैल्यूज़ का एरिया कैलकुलेट करना है। अब area of triangle O A B, area का फॉर्मूला क्या होता है, half into perpendicular into base. अब इस फिगर में परपेंडिकुलर क्या है, बी सी परपेंडिकुलर है और बेस क्या है, ओ ए बेस है। अब B C equation number one, equation number one जो थी, इक्वेशन नंबर वन ये देखें यहाँ पे ये इक्वेशन नंबर वन है, इसमें बी सी की वैल्यू साइन थीटा के इक्वल है, तो यहाँ पे हमने वैल्यू पुट की है। ये साइन थीटा, बी सी की value sine theta, O A radius है वन और ये हमारे पास आ गया half of sine theta, area of triangle O A B. अब सेकंड जो चीज़ है जो हमने फाइंड आउट करनी है, इसमें area of the sector, area of sector इस बड़ी फिगर में देखें एरिया ऑफ सेक्टर क्या चीज़ है, ये ब्लू कलर से मैंने इसको मेंशन किया हुआ है, ये मैं आपके सामने इसे डार्क भी कर देती हूँ। ये देखें ये जो राउंड जो आई हुई है, ये देखिए ये राउंड शेप में जो सर्कल का पोर्शन आया हुआ है, ये एरिया ऑफ दी सेक्टर है। एरिया ऑफ दी सेक्टर को जब हम करेंगे, यहाँ, यहाँ पे ये देखें ओ ए बी ब्लू, बड़ी फिगर में भी ब्लू कलर से था, ये मैंने साथ में छोटी फिगर में भी ब्लू कलर से ही बनाया। ओ ए बी ये सेक्टर है और एंगल सेम है, थीटा एंगल है। Area of the sector O A B half R square, ये फॉर्मूला जो है ये आपको याद रखना है कि एरिया ऑफ सेक्टर हमेशा हाफ आर स्क्वायर थीटा होता है। आर की वैल्यू वन है और थीटा ये वन का स्क्वायर इक्वल टू वन होता है, हाफ आर हाफ थीटा आ गया हमारे पास ये रिजल्ट। अब थर्ड फिगर, थर्ड फिगर जो बड़ी हमारे पास ट्राइंगल बनी थी, यहाँ पे ये देखें बड़ी फिगर में ये मैंने पिंक कलर से किया हुआ है, पिंक कलर से मैं इसको अगेन कर देती हूँ। देखें ये पिंक कलर से मैंने इसको शो किया हुआ, ये देखें ये जो एक्सटेंड किया था तो ये बड़ी डी पॉइंट पे आया था, तो ये जो है ओ ए डी ये बड़ी वाली ट्राइंगल, इसका हमने एरिया कैलकुलेट करना है, वो क्या बनेगा ओ ए डी, ये इस बड़ी वाली ट्राइंगल का एरिया हमने कैलकुलेट करना है। अब ये बड़ी वाली एरिया ट्राइंगल आ गई, Area of O A D half of perpendicular into base, वही मैंने अलग से ट्राइंगल आपके लिए ड्रा कर ली ताकि आपको क्लियर कट समझ आ जाए। तो परपेंडिकुलर इसका ए डी जो परपेंडिकुलर है, ओ ए इसका बेस है, और equation number two, from equation number, from equation number two, ठीक है, से हमें टेन थीटा की वैल्यू, ए डी की वैल्यू टेन थीटा हमने पुट कर दी, हाफ ऑफ टेन थीटा, ये इसका रिजल्ट आ गया। अब ये तीनों हमने एरियाज कैलकुलेट कर लिए। अब यहाँ देखिए ये जो मेन फिगर है उसमें मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखिए एक चीज़ क्लियर है, इसमें हमने तीन चीज़ों का एरिया फाइंड आउट किया है, एक ओ ए बी का area of triangle O A B, एक हमने ये ब्राउन कलर का एरिया ऑफ ट्राइंगल था, ब्लू कलर का एरिया ऑफ सेक्टर था, और ये पिंक कलर का एरिया ऑफ ट्राइंगल था। अब यहाँ से ये देख लें क्लियर, ये ब्राउन वाली सबसे छोटी है, ब्लू वाली उससे बड़ा एरिया है, और ये, ये पिंक वाला जो है वो सबसे बड़ा एरिया है। इसी चीज़ को मैंने आपके लिए यहाँ पे ये देख लें, from figure it is clear that area of O A B brown सबसे छोटा था, ब्लू जो था सेक्टर का एरिया उससे बड़ा था, और ये वाला एरिया पिंक कलर वाला एरिया जो था वो सबसे बड़ा था। तो अब ये जो हमने नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री पे फाइंड आउट किया हुआ था उसकी वैल्यू हमने पुट कर दी, ये सारी वैल्यूज़ से रिप्लेस कर दी। अब हमने इसे कैलकुलेट करना है, ये सब देखें सबके डिवाइड में टू आ रहा है, तो हमने सारी वैल्यूज़ को टू से मल्टीप्लाई कर दिया। टू से मल्टीप्लाई करने से ये जो है ये कैंसिल हो गया, ठीक है। ओनली हमारे पास क्या रह गया, साइन थीटा। यहाँ देखें ये टू कैंसिल विद टू, यहाँ से भी ये two cancel with two, two cancel with two, sine theta over cos theta. अब हमें जो चीज़ proof करनी है, proof करने के लिए देखें यहाँ पे हमारे पास क्या है, साइन थीटा ओवर थीटा, तो हमें साइन ऊपर चाहिए और थीटा डिवाइड में चाहिए, तो उसको हम लाने के लिए हम सब सबसे पहले इस साइन थीटा से सबको डिवाइड कर लेंगे। ये देखें dividing by sine theta to each, तो डिवाइड करने से देखें साइन थीटा ये वैल्यू आ गई। अब sine theta cancel with sine theta, ये वाला इससे कैंसिल होके one is less than theta divide by this one and less than one over cos theta. अब हमें चाहिए था साइन थीटा ओवर थीटा, जबकि हमारे पास ये रेसिप्रोकल फॉर्म है, तो हम इसे क्या करेंगे, इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे। रेसिप्रोकल लेने से रेसिप्रोकल लेने से साइन थीटा ऊपर चला गया और थीटा नीचे। और एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बता दूं कि जब भी हम रेसिप्रोकल लेते हैं किसी इनइक्वलिटी का, तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। पहले ये साइन क्या था, यूँ लेस वाला था, one is less than this, one is less than one over cos theta. बाद में ये साइन क्या हो गया, one is greater than this one, sine theta divide by theta is greater than cos theta. ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट स्टेप है, ये आपने नोट करना है और हमेशा जब कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आपने इसी तरह से अप्लाई करना है। अब applying limit theta tends to zero to each, applying limit theta tends to zero to each. तो अब limit हमने हर तरफ अप्लाई की। अब देखें कांस्टेंट पे जब limit अप्लाई करते हैं, कांस्टेंट पे limit अप्लाई करते हैं तो वो इक्वल टू वन ही आता है, और इस ये चीज़ हमें proof करनी थी इसलिए एज इट इज़ रहेगी। और यहाँ पे limit theta tends to zero cos theta, जब हम limit अप्लाई करेंगे तो थीटा जो है वो ज़ीरो से रिप्लेस हो जाएगा और इसकी वैल्यू कॉस ज़ीरो जो है वो दैट इक्वल टू वन, इसलिए यहाँ पे मैंने वन से रिप्लेस किया है। ठीक है, अब देखिए एक ही वैल्यू यहाँ पे जो जो चीज़ है एक ही वैल्यू, ये इम्पॉसिबल है कि एक ही वैल्यू लेस देन वन भी हो और ग्रेटर देन वन भी हो। यहाँ पे ये क्या है, लेस देन वन है, और यहाँ पे ये क्या है, ग्रेटर देन वन है। ये इम्पॉसिबल है। इस केस में हमारे पास मैथमेटिकल जो प्रॉपर्टी है कि जो वैल्यू लेस देन और greater than at a time हो तो that is equal to one हो जाती है। ठीक है, तो इसमें साइन थीटा ओवर थीटा जो है वो सैंडविच है बिटवीन वन, यहाँ देखें ये बिटवीन वन और ये वाली क्वांटिटी क्या है, अप्रोचिंग टू वन। ठीक है, ये not exactly equal to one, that is approaching to one. तो इस तरह से ये जो है हमारे पास prove हो जाता है limit theta tends to zero sine theta over theta equal to one. तो इससे ये जो सैंडविच बनने की वजह से इसका नाम जो है वो sandwich theorem है। ठीक है, और जो है उम्मीद है कि आप लोगों को ये मेथड जो है वो समझ आ गया होगा और अच्छा भी लगा होगा। ये इजी मेथड है किसी भी इस तरह से proof करने के लिए क्वेश्चन को। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।